आज हम सीखेंगे घातांक के नियम। गणित एवं विज्ञान में अक्सर हमें घातांकों पर विभिन्न संक्रियाएँ करना आवश्यक हो जाता है। इन संक्रियाओं का सही परिणाम प्राप्त करने के लिए हमें घातांकों के नियमों को समझना आवश्यक है। पिछली कक्षा में हमने शून्यतर पूर्णांक यानी नॉन ज़ीरो इंटीजर ए और बी तथा पूर्ण संख्याओं यानी होल नंबर्स m और n के लिए निम्नलिखित नियम सीखे। जरा सोचिए, क्या यह नियम उन संख्याओं के लिए भी लागू होगा जिनका घातांक एक पूर्णांक यानी इंटीजर हो और आधार एक परिमेय संख्या हो? सोचिए सोचिए। चलिए पता करें। चलिए हम a के ऊपर घात m गुणा a के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m धन n इस नियम की बात करते हैं। मान लीजिए हम a का मान कोई परिमेय संख्या जैसे सात लेते हैं, m का मान पूर्णांक ऋण दो और n का मान पूर्णांक ऋण तीन लेते हैं, तो बायां पक्ष बन जाएगा सात के ऊपर घात ऋण दो गुणा सात के ऊपर घात ऋण तीन और दायां पक्ष बन जाएगा सात के ऊपर घात ऋण दो धन ऋण तीन बराबर सात के ऊपर घात ऋण पाँच। चलिए पता करते हैं कि दोनों पक्षों का मान बराबर है या नहीं। हम सात के ऊपर घात ऋण दो को एक बटे सात के ऊपर घात दो यानी कि एक बटे सात गुणा सात लिख सकते हैं। इसी तरह सात के ऊपर घात ऋण तीन को एक बटे सात गुणा सात गुणा सात लिख सकते हैं। इन दोनों संख्याओं के गुणन को हम एक बटे सात गुणा सात गुणा सात गुणा सात गुणा सात इस प्रकार व्यक्त कर सकते हैं। चूँकि हर के स्थान पर सात का स्वयं से पांच बार गुणन हो रहा है, इसलिए हर के स्थान पर हम सात के ऊपर घात पांच लिख सकते हैं, जिससे हमें संख्या प्राप्त होगी एक बटे सात के ऊपर घात पांच। इसी को हम सात के ऊपर घात ऋण पांच लिख सकते हैं। अब जैसा कि आप देख सकते हैं, यह दोनों पक्षों का मान समान आ रहा है, अर्थात यह नियम पूर्णांक घातांकों के लिए भी सत्य है। इस तरह से हम कह सकते हैं कि a के ऊपर घात m गुणा a के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m धन n, यह नियम उन संख्याओं के लिए भी लागू होगा जिनका आधार परिमेय संख्या हो और घात एक पूर्णांक हो, यानी कि किसी भी परिमेय संख्या a और पूर्णांक m और n के लिए a के ऊपर घात m गुणा a के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m धन n होता है।
अब चलिए a के ऊपर घात m विभाजित a के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m ऋण n की बात करें। यहाँ अगर हम a बराबर सात, m बराबर ऋण दो और n बराबर ऋण तीन लेते हैं तो हमें प्राप्त होगा सात के ऊपर घात ऋण दो विभाजित सात के ऊपर घात ऋण तीन बराबर सात के ऊपर घात ऋण दो ऋण ऋण तीन। चलिए ज्ञात करें कि यहाँ भी बायां पक्ष और दायां पक्ष बराबर है या नहीं। इसके लिए हम दोनों पक्षों को सरल करेंगे और प्राप्त परिणामों की तुलना करेंगे। दाएँ पक्ष को सरल करने पर हमें प्राप्त होगा सात के ऊपर घात ऋण दो धन तीन बराबर सात के ऊपर घात एक। अब हम बाएँ पक्ष को सरल करेंगे। एक बटे सात के ऊपर घात दो विभाजित एक बटे सात के ऊपर घात तीन। क्या आप बता सकते हैं इस विभाजन को अब हम कैसे सरल करेंगे? सोचिए सोचिए। चलिए पता करें। क्या आपको याद है कि जब हम परिमेय संख्याओं का विभाजन करते हैं तो पहली संख्या को वैसा का वैसा रखते हैं, फिर विभाजन के चिन्ह को गुणन के चिन्ह से बदल देते हैं और दूसरी संख्या का व्युत्क्रम यानी रेसिप्रोकल लेते हैं। यहाँ एक बटे सात के ऊपर घात तीन का व्युत्क्रम होगा, सात के ऊपर घात तीन। इससे हमें प्राप्त होगा सात के ऊपर घात ऋण दो विभाजित सात के ऊपर घात ऋण तीन बराबर एक बटे सात के ऊपर घात दो गुणा सात के ऊपर घात तीन। चूँकि सात के ऊपर घात दो बराबर सात गुणा सात और सात के ऊपर घात तीन बराबर सात गुणा सात गुणा सात है, इसलिए हम हर से दो सात और अंश से दो सात काट लेंगे। इससे हमें परिणाम प्राप्त होगा सात के ऊपर घात एक, जो कि दाएँ पक्ष के बराबर है। यह भी यह सत्यापित होता है कि परिमेय संख्या a और पूर्णांक m और n के लिए a के ऊपर घात m विभाजित a के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m ऋण n, यह नियम सत्य है। अब चलिए a के ऊपर घात m के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m गुणा n इस नियम की बात करें। मान लीजिए हम a बराबर एक बटे दो लेते हैं, m बराबर ऋण एक लेते हैं और n बराबर दो लेते हैं। नियम के अंतर्गत हम लिख सकते हैं एक बटे दो के ऊपर घात ऋण एक के ऊपर घात दो बराबर एक बटे दो के ऊपर घात ऋण एक गुना दो। चलिए यहाँ पे दोनों पक्षों को सरल करें। बाएँ पक्ष को हम इस प्रकार से लिख सकते हैं। एक बटे दो के ऊपर घात ऋण एक का अर्थ है एक बटे दो का व्युत्क्रम जो है दो। इसलिए हम लिख सकते हैं एक बटे दो के ऊपर घात ऋण एक के ऊपर घात दो बराबर दो गुना दो बराबर चार। अब दाएँ पक्ष को सरल करें। चूँकि दोनों पक्ष बराबर हैं, इसलिए यह सत्यापित होता है कि परिमेय संख्या a और पूर्णांक m और n के लिए a के ऊपर घात m के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m गुणा n है।
इसी तरह आप बचे नियमों की जांच कर सकते हैं। जांच करने पर आप पाएंगे कि सभी नियम उन संख्याओं के लिए भी सत्य है जिनके आधार परिमेय संख्या है और घात पूर्णांक है। इन सभी नियमों की जानकारी से हम घातांकों से संबंधित उदाहरणों को आसानी से हल कर सकते हैं। तो हम कह सकते हैं कि परिमेय संख्या ए बी और पूर्णांक एम एन के लिए ए के ऊपर घात m गुणा ए के ऊपर घात n बराबर ए के ऊपर घात m धन n है। ए के ऊपर घात m विभाजित ए के ऊपर घात n बराबर ए के ऊपर घात m ऋण n है। ए के ऊपर घात m के ऊपर घात n बराबर ए के ऊपर घात m गुणा n है। ए के ऊपर घात m गुणा b के ऊपर घात m बराबर a गुणा b के ऊपर घात m है। A बटे b के ऊपर घात m बराबर a के ऊपर घात m बटे b के ऊपर घात m है। A के ऊपर घात शून्य बराबर एक है। आज हमने सीखे घातांक के नियम। अगले वीडियो में इनसे जुड़े कुछ उदाहरण देखेंगे।